तो Rajasthan में 13 नवंबर को सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होगा और bjp के बाद अब कांग्रेस ने भी अपने प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। वहीं sach bedhadak ने bjp नेता और राज्यसभा सांसद ghanshyam tiwari से उपचुनाव को लेकर बातचीत की है। इस दौरान उन्होंने सभी सात सीटों पर bjp की जीत का दावा किया है। सुनिए।
मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता सांसद ghanshyam tiwari जी हैं। सर, देखा जाए तो Rajasthan में सात सीटों पर उपचुनाव हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी पूरी दमखम से चुनाव लड़ रही है, लेकिन कांग्रेस कह रही है कि इस बार भी हम अपनी जीत हासिल करेंगे क्योंकि चार सीटों पर तो हमारा पहले से ही दबदबा रहा है।
देखिए, जो Rajasthan के उपचुनाव हो रहे हैं, उपचुनाव में सबसे बड़ा कारण है कि कांग्रेस पार्टी के पास खोने खोने के लिए है, हमारे पास पाने पाने के लिए। हमारे केवल एक मान्य सदस्य का देहांत हुआ था, एक सीट bjp की थी, बाकी सारी सीटें पहले भी कांग्रेस को आई हुई थी। दूसरी बात यह है कि इस चुनाव का सरकार पर कोई असर नहीं पड़ेगा प्रदेश में, और भारत में सरकार पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसका असर पड़ेगा उस क्षेत्र के लोगों पर, वो सरकार से जुड़ना चाहेंगे, सरकार से काम करना चाहेंगे। इसलिए उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी की दो कारणों से जीत निश्चित है। एक, कैंडिडेट्स का जो सिलेक्शन हुआ है वो बहुत बढ़िया हुआ है, विद्रोह कहीं भी नहीं है, और सरकार का जो कामकाज रहा है उस कामकाज पर कोई लांछन नहीं लगा है और सरकार के साथ लोग जुड़ना चाहते हैं। इसलिए इन उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी।
सर, इस बार उपचुनाव में आरएलपी, जो हनुमान बेनीवाल की पार्टी आरएलपी और राष्ट्रीय आदिवासी पार्टी को कैसे देख रहे हैं आप, क्योंकि ये लोग भी पूरी तरह से दावेदारी कर रहे हैं?
आरएलपी का अपना बेस खींवसर में था, वहां पर उसमें उनकी स्थिति खराब है। और उसी प्रकार जो पार्टी थी बाप, उसने बाद में राष्ट्रीय ट्रिब्यूनल पार्टी का नाम से घोषणा की इन्होंने। इस पार्टी का जो चुनाव लोकसभा का जीतने के बाद में जो स्टेटमेंट और वक्तव्य आए हैं, उसके बाद में वहां आम आदमी में, चाहे वो आदिवासी हो चाहे दूसरा हो, गैर आदिवासी हो, उन सब में उनका रिएक्शन है और इस कारण से आप पार्टी भी, जो ये बाप पार्टी है, वो भी कोई चुनाव नहीं जीत पाएगी।
सर, एक आखिरी सवाल है, इस उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी क्या मुद्दा बनाएगी जिसको जनता के बीच लेके जाएगी?
भारतीय जनता पार्टी के पास मुद्दा है कि भाई सरकार है, पांच साल चलेगी, सरकार पांच साल तक काम करती है। जो काम सरकार को पांचवें साल में करना था वो सरकार ने पहले काम में किया। उन नौजवानों को जिनमें पेपर लीक होने के कारण से नुकसान उठाना पड़ा, उन सब पर इतनी बड़ी कार्रवाई हिंदुस्तान में आज तक नहीं हुई जो कि Rajasthan में हुई है। उसी प्रकार यमुना का पानी और उसी प्रकार ईआरसीपी का पानी लाना, ये इतने बड़े कारण हैं जिनके कारण से, और फिर भारत सरकार की विशेष सफलताएं इस बार जो चीन के साथ पहली बार भारत ने दिखाया दुनिया को कि साढ़े चार साल तक आंख में आंख डालकर भारत की सेना खड़ी रही और चीन को वापस पीछे हटना पड़ा, अपने स्थान पर वापस जाना पड़ा। ये कुछ काम है भारत सरकार के जिनके कारण से Rajasthan स्टेट है सेना का, रक्षा का, इसलिए उस पर बहुत असर पड़ेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको। कैमरा पर्सन योगेंद्र के साथ राजीव तिवारी, sach bedhadak, delhi.